अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel Saba Wasim blog में। कैसे हैं आप सब? चलिए आज हम बनाएंगे Ragda Pattice. सबसे पहले हम ले लेंगे वाइट मटर। मैंने ये लिए है 250 ग्राम। इसमें हम ऐड करेंगे नमक और हल्दी। अच्छी तरीके से इसे बॉईल कर लेंगे 3 से 4 सीटी आने तक। इसमें 2 कटिंग करके हम आलू डालेंगे। इसके बाद हम आते हैं ग्रीन चटनी बना लेते हैं, Ragda Pattice की चटनी बना लेते हैं। मैंने ले लिया है कोतमीर, पुदीना, 8 से 10 लहसुन की कलियाँ और 2 बर्फ़ के टुकड़े। अच्छी तरीके से इसे हमें चटनी बना लेना है। हरी मिर्ची ली है मैंने 8 से 10। इसमें हम ऐड करेंगे नमक। इसमें हम 1 चम्मच तेल डालेंगे। बर्फ़ डालने से क्या होता है, हमारी चटनी का जो कलर है बिल्कुल ग्रीन ही रहता है। हमारी ग्रीन चटनी बन चुकी है। अब हम मीठी चटनी बनाएंगे। इसके लिए मैंने ले लिया है खजूर और इमली। मैंने 10 मिनट दोनों को गर्म पानी में भिगा के रखा था। खजूर की बीज निकाल लेना है, इमली और खजूर दोनों का पेस्ट बना लेना है अच्छी तरीके से, उसे छान लेना है। Ragda Pattice बनाने के लिए हमें ये 2 चटनियों की ख़ास ज़रूरत होगी। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसे छान लिया है अच्छी तरीके से। ये इमली और खजूर का पेस्ट है मीठी चटनी बनाने के लिए। अच्छी तरीके से ऐसा स्मूथ पेस्ट होना चाहिए, हमें छान लेना है। एक छोटी कढ़ाई कढ़ाई ले लेंगे। मैंने गैस को ऑन कर लिया है। उसमें हम इमली और खजूर का पेस्ट डालेंगे। अब इसमें हमें ऐड करना है गुड़। 3 से 4 चम्मच तकरीबन मैंने गुड़ लिया है। इसमें हम नमक ऐड करेंगे, इसमें हम काला नमक ऐड करेंगे, इसमें हम कश्मीरी मिर्ची ऐड करेंगे। इसे अच्छी तरीके से बॉईल आने देना है। इसमें हम Zeera पाउडर ऐड करेंगे। अच्छी तरीके से बॉईल आने दीजिए जब तक ये खौल नहीं जाता है, जब तक। हाँ, इसमें देखिए बॉईल आ चुका है, ये खौल चुका है। इसे 5 से 7 मिनट अच्छे से हमें पकाना है गाढ़ा होने तक। जब तक ये पक रहा है आप मेरे चैनल को Like कीजिए, शेयर कीजिए, Subscribe कीजिए, comment कीजिए। ये देखिए ये हमारी मीठी चटनी रेडी हो चुकी है, हमारी ग्रीन चटनी भी रेडी हो चुकी है। हम बॉईल आलू लेंगे pattice बनाने के लिए। ये मैंने बॉईल आलू लिया है 4 से 5। मैंने पैन रख चुका है गरम करने के लिए। इसमें मैंने 2 चम्मच Oil डाला है। उसमें हमें डालना है, उसके लिए pattice बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक का पेस्ट, 1 चम्मच Zeera, कटिंग की हुई हरी मिर्ची, हरा धनिया। चलिए Oil गरम हो चुका है, इसमें हम ऐड करेंगे Zeera.
इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप मीठी तेज़ फीकी या तेज़ कोई भी ले सकते हैं। इसमें हम एक चम्मच अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अदरक की स्मेल ना आए जब तक हमें भून लेना है। इसमें थोड़ा सा कोतमीर ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे बॉयल आलू। थोड़ा सा अक्खी लाल मिर्च मैंने इसे भून के इसमें डाला है। अक्खी लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्ची का पेस्ट बना के एक चम्मच वो ऐड करना है। इसमें हम बॉईल किए हुए आलू ऐड करेंगे, अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अक्खी लाल मिर्ची का पाउडर बनाना है हमें, सूखा पेस्ट नहीं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये हमें निकाल लेना है, अच्छे से ठंडा होने देना है, इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसके हम बनाएंगे छोटी छोटी pattice. ये देखिए, इस तरीके से हाथों में तेल लगा लेना है और छोटी छोटी Medium size की हमें ऐसे pattice बनाना है। यहाँ मैंने Oil गरम करने रखा है, हमें शैलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना है। ये देखिए, आप चाहे तो आलू में आप थोड़ा हल्का सा कॉर्नफ्लावर भी यूज़ कर सकते हैं, मिला सकते हैं उसमें कॉर्नफ्लावर। मैंने ऐसे ही बनाया, लेकिन हमारी टिक्की रेडी हो चुकी है। अभी हम आएंगे हमारे रगड़े की तरफ। Ragda हमारा बॉईल हो चुका है। ये मैंने दो चम्मच बेसन लिया था, चने का आटा, उसे मैंने घोल लिया, उसे मैंने रगड़े में ऐड किया। इससे क्या इसकी थिकनेस बढ़ जाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद मैंने एक गिलास पानी डाला है, इसमें हरा धनिया डाला है। सबसे स्पेशल बात, रगड़े का मसाला आपको अलग से बनाना है। अक्खी लाल मिर्ची, अक्खा धनिया, Zeera, सौंफ, ये चारों चीज़ों को भून लेना है, तवे पे ड्राई रोस्ट कर लेना है, उसे सूखा पेस्ट बना लेना है। ये Ragda स्पेशल मसाला है, सूखा पाउडर बनाना है। अभी मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। ये हमारा Ragda, ये हमारी pattice. इस पर हम वापस Ragda अप्लाई करेंगे। इस तरीके से अच्छे से पूरा चारों तरफ pattice के ऊपर Ragda डालना है हमें। इसके ऊपर से Ragda Masala डालना है, ग्रीन चटनी डालना है, रेड चटनी डालना है हमें। आप दही खाते हैं तो थोड़ा सा दही ऐड करना है, कोतमीर भी ऐड करना है ऊपर से।
बहुत ही टेस्टी बना था गाइस, एकदम इजी और आसान रेसिपी है। इसमें हमें डालना है हरा धनिया। ये देखिए, इसे हमें बारीक चॉप की प्याज डालना है। ऊपर से वापस हमें Ragda Masala डालना है। ये हमारा Ragda pattice रेडी हो चुका है। चलिए, जब तक कि हम इसमें हमें सेव भी डालना है ऊपर से। मिलते हैं अगली रेसिपी में अच्छी सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिए।